इस तरह से बनाएं पेठा का रायता, जो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट और काफ़ी हेल्दी भी है। पेठा सेहत के लिए बहुत ही अच्छी चीज़ है। इसके लिए हमने ये पेठा ले लिया है। इसे हम Ash gourd भी कहते हैं, बहुत जन इसे चाल कुमड़ा कहते हैं। जितना रायता बनाना हो उस हिसाब से ले लें। इस तरह से हमने ये आधा ले लिया है, इसे छील लेंगे। इस तरह से छील लिया है। अब इसे हम काट लेंगे। इसमें अगर बीज हो पके हुए तो वो हम निकाल लेंगे, पके हुए बीज हो तो निकाल देंगे। इस तरह से इसे हम अब ग्रेट कर लेंगे। इसे अच्छी तरह से ग्रेट करें। ये इस तरह से इसे ग्रेट कर लेंगे। ये इस तरह से ग्रेट कर लिया है। ये करीब डेढ़ कप पेठा है। इसे हमने अब गैस पे चढ़ा दिया है। इसमें पानी नहीं डाला है। अब इसे हम ढक देंगे। इसे धीमी आंच पे ही पकाएंगे। ये पाँच से सात मिनट में पक जाएगा। गैस को धीमी आंच पे रखें और ध्यान रखें जले ना। पेठा पक रहा है तब तक हम दही तैयार कर लेते हैं। इसके लिए हमने डेढ़ कप दही इसे छान लिया है। ये घर का बना हुआ दही है। दही में हम एक चम्मच चीनी डाल देंगे। चीनी स्वाद के अनुसार डालें। अगर आप चीनी पसंद ना करते हो तो ना भी डालें। एक चौथाई चम्मच जीरा पाउडर, जीरा को सेक के पीस लिया था, सेका हुआ जीरा पाउडर। थोड़ा सा काला नमक, काला नमक से रायता का स्वाद बहुत अच्छा आता है। थोड़ी सी काली मिर्च पाउडर, काली मिर्च की जगह आप लाल मिर्च भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हमने काली मिर्च का इस्तेमाल किया है। स्वाद अनुसार नमक, पेठा के हिसाब से भी नमक डाल दें। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें। इधर इस पेठा को पाँच से सात मिनट हो चुके हैं। ये कुछ इस तरह का हो गया है। पानी अभी भी थोड़ा है। इसे ढका हुआ ही छोड़ दें। गैस को बंद कर दें और इसे थोड़ा ठंडा होने दें। गैस पे एक तड़का लगाने वाला चढ़ा दिया है। इसमें बिल्कुल थोड़ा सा घी या तेल कुछ भी ले लें, बिल्कुल थोड़ा लें। इसे गर्म होने दें। अब इसमें ये महीन राई डाल देंगे। इस तरह से तड़का लगाने से रायता का स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। ये हो चुका है, गैस को बंद कर दें। इसमें कुछ करी पत्ते डाल देंगे।
तड़का तैयार हो गया है। इसे भी थोड़ा ठंडा होने दें। इस तरह से ये पक के ठंडा हो गया है, ये देखिए। अब इसे हम दही में डाल देंगे। ठंडा करके ही डालें। डाल के अच्छी तरह से मिक्स कर लें। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। नमक एक बार चख लें, अगर कम लगता हो तो थोड़ा डाल लें। अब इसके ऊपर ये तड़का डाल दें तैयार किया हुआ। इस तरह से करी पत्ता का तड़का डालने से बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। ये रायता काफ़ी हेल्दी है। रायता को ठंडा करके सर्व करें, रोटी के साथ, पराठा के साथ, चावल के साथ खाने में बहुत ही अच्छा लगेगा। आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आए तो आप शेयर ज़रूर करें। Thank you.